हेलो दोस्तों, आप लोग कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप लोग सभी अच्छे होंगे। तो आज दोस्तों हम उस पेनी स्टॉक की बात करने जा रहे हैं जो लगातार तीन दिन के बाद अपर सर्किट होने के बाद में शुक्रवार के दिन स्टॉक में लो गिरावट हुआ और उस पेनी स्टॉक का नाम है FCS software. तो वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक कर देना, जो लोग चैनल से नए जुड़े हो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। तो दोस्तों आज के दिन की देखें तो लगभग स्टॉक के अंदर लो सर्किट लगा जो चार रुपये चार पॉइंट सत्रह पैसे के आसपास, जो साढ़े चार परसेंट के आसपास लो सर्किट था इसके अंदर। और प्रीवियस क्लोज की बात करें तो स्टॉक तीन रुपये साठ पैसे के अंदर स्टॉक के एक प्रीवियस क्लोज था शुक्रवार के दिन। और उसके बाद में शुक्रवार के दिन लो गिरावट हुआ जिसमें गिरावट थी पंद्रह पैसे की, ठीक है। तो दोस्तों आप देख पा रहे होंगे स्टॉक के अंदर कोई मोमेंटम देखने को नहीं मिला, थोड़ा बहुत देखो स्टार्टिंग के टाइम में थोड़ा बहुत मोमेंटम देखने को मिला, उसके बाद में स्टॉक पूरे दिन क्लोजिंग लो सर्किट के अंदर दिया, ठीक है। अब बात करें ओपनिंग की तो लगभग तीन रुपये साठ पैसे ओपन हुआ और हाई भी तीन रुपये साठ पैसे, यानी स्टॉक ओपन तो एक क्या कर रहा प्रीवियस क्लोज के अंदर भी हुआ और प्रीवियस क्लोज से ज़्यादा गिरा भी नहीं है। और उसके बाद में गिरावट हुई जो करीबन एक तीन रुपये पैंतालीस पैसे के आसपास गिरावट नज़र आ गई। और स्टॉक में डेफिनेटली बता रहा हूँ लो सर्किट लग गया। अब कुछ लोग ऐसे बोल रहे हैं कि हमको फंसाया गया है, तो ऑपरेटर का इसमें कोई इतना बड़ा गेम नहीं है, क्योंकि ऑपरेटर का इतना कोई बड़ा मसला नहीं है। अगर होता तो स्टॉक एक बता रहा हूँ, ये मोमेंटम जो देखने को मिलता है ना आप लोगों को, ये मोमेंटम देखने को नहीं मिलता स्टॉक पर। आप लोगों को बता रहा हूँ लो सर्किट के अंदर ओपन होता और लो सर्किट के अंदर भी एंड देता है ये स्टॉक। तो आप लोगों को पता है ओपनिंग हुआ है तो डरने वाली कोई दोस्तों बात नहीं है। तीन दिन मतलब अपर सर्किट के अंदर जाके कुछ लोग ऐसे भी बोल रहे हैं कि हमको फंसाया गया है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है दोस्तों। आप लोग कुछ टाइम के लिए अगर होल्ड करके भी चलते हो ना तो ऐसी कोई बात नहीं है। आप लोग होल्ड करोगे तो आप लोग डेफिनेटली बता रहा हूँ रिटर्न कमा के जाओगे ऐसे स्टॉक से। तो आप लोग होल्ड करके चलिए, बाकी दोस्तों घबराने वाली कोई बात नहीं है, ठीक है। अभी आप लोगों को मैंने बता दिया है, इसकी करंट प्राइस देखें तो तीन रुपये पैंतालीस पैसे आसपास देखने को मिल जाती है। और फाइव दिन की चार्ट पैटर्न देखें तो लगभग आठ परसेंट के आसपास फाइव दिन के अंदर इसने रिटर्न दिया, जो करीबन तीन दिन की चार्ट पैटर्न आपको बीच में नज़र आ रही होंगी सीढ़ी की तरह अपर सर्किट लगा था इसके अंदर, और एक दिन की आपको चार्ट पैटर्न नज़र आ रही होगी। तो स्टॉक मैं डेफिनेटली बता रहा हूँ तीन दिन का अपर सर्किट लगने के बाद में स्टॉक क्यों लो गिरा, तो उसी के बारे में हम लोग चर्चा करने वाले हैं। तो कुछ लोगों ने हाई प्राइस पे बाय किया है, क्या अभी बाय करना इसको सही रहेगा नहीं रहेगा। तो दोस्तों बाय करने के लिए मैं अभी बिल्कुल सलाह नहीं दूंगा। मंडे के दिन क्या मोमेंटम बनता है उसके हिसाब से आप लोग इसे बाय करोगे, ठीक है। अगर मंडे के दिन लो सर्किट नहीं लगा तो आप डेफिनेटली इसको बाय करके अपने पोर्टफोलियो के अंदर ऐड कर लीजिएगा। और मंडे के दिन देखो लो सर्किट भी अब ज़रूर है, एक टाइम में मैं बता रहा हूँ ओपनिंग के टाइम में मोमेंटम बनेगा जो करीबन अच्छा खासा देखने को मिल सकता है, ठीक है।
अब मंथली की चार्ट पैटर्न देखें तो लगभग लगभग साढ़े तेरह परसेंट से भी ज़्यादा गिरावट के अंदर चल रहा है, ठीक है। मंथली की चार्ट पैटर्न देखें तो लगभग एक मंथ पहले चार रुपये ट्रेड करता हुआ नज़र आ रहा था। स्टॉक में अच्छी भली गिरावट हुई, फिर तेज़ी आई, फिर गिरावट चल रही है, ठीक है। और अभी छः मंथ की हम बात कर ले तो दोस्तों लगभग 130 परसेंट रिटर्न इसने छः मंथ के अंदर बना के दिया है, जो एक अच्छा खासा देखने को मिलता है। और हाई भी आठ रुपये तीस पैसे, क्या इस हाई को क्रॉस करेगा? तो डेफिनेटली करेगा। कम से कम आप छः मंथ होल्ड कर लीजिए, बस छः मंथ का टाइम अगर आपके पास है तो इस हाई को क्रॉस कर जाएगा और फिर इसका सोलह से सत्रह रुपये टारगेट निकल के आता है, मोटा मोटी सोलह से सत्रह रुपये मोटा मोटी एक टारगेट निकल के आता है, जो आप लोगों के लिए एक अच्छा खासा देखने को मिल सकता है, ठीक है। अब साल भर की बात कर ले तो लगभग एक साल में 305 परसेंट रिटर्न इसने कमा के दिया है, जो एक अच्छा खासा देखने को मिल जाता है। वही हाई एक आठ रुपये, इसका डेफिनेटली ऑल टाइम का हाई भी देखे ना तो आठ रुपये तीस पैसे देखने को मिलता है, ठीक है। अभी हम बात करें फाइव वर्ष की तो लगभग पाँच साल में भाई साहब रिटर्न देखो पैसा दस गुना बना के दिया है इसने, पैसा दस गुना बना के दिया है। एक तरह से देखे तो पैसा बहुत अच्छा खासा पैसा बना के दिया है। जीरो पॉइंट बीस पैसे में ट्रेड किया करता था। और मैं आप लोगों को यही तो एक बात बोलना चाहता हूँ ना कि आप लोग एक साल या दो साल होल्ड करके चलो, फिर ये ऐसा रिटर्न कमाने को आप लोगों को देखने को मिलेगा। आप ऐसे नहीं है कि दो मंथ में चार मंथ में अच्छा खासा रिटर्न कमा के निकल जाए, तो ऐसा डेफिनेटली दोस्तों आप सोचते हो तो बिल्कुल गलत है। और आप लोगों को मैं बता दूं, एक हज़ार रिटर्न कोई कम नहीं है, एक हज़ार पचास परसेंट रिटर्न कोई कम नहीं है, जो करीबन पाँच साल के अंदर इसने कमा के दिया, ठीक है। ऑल टाइम का देखें तो लगभग ऑल टाइम में अभी भी इकसठ परसेंट स्टॉक गिरावट के अंदर चल रहा है, जो कभी स्टॉक बारह रुपये भी ट्रेड किया करता था। बीच में एक फिर मोमेंटम बना, फिर बीच में स्टॉक एक रेंज के अंदर चला, अभी फिर मोमेंटम बना है। तो आप लोगों को भी पता है कि अभी स्टॉक के अंदर भयंकर तेज़ी आने वाली है, तो इसीलिए मंडे के दिन आप लोग इसको ज़रा संभल के क्या मोमेंटम रहता है, मंडे दिन हो सकता है स्टॉक अपर सर्किट के अंदर वापस चला जाए, इसीलिए मैं आप लोगों को बता रहा हूँ दोस्तों घबराने वाली कोई बात नहीं है। जैसे मंडे के दिन ओपन होता है तो आप लोग डेफिनेटली इसको देख के नज़रों में नज़रअंदाज करके और ऐसे स्टॉक को ज़रूर बाय करिएगा। और उस पेनी स्टॉक का नाम है FCS software solution limited. तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना, जो लोग चैनल से नए जुड़े हो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you.